हेलो दोस्तों, तो मैं आज princess cut blouse की कटिंग करूंगी, जो लहंगे के ब्लाउज है। तो इसका गला वाला सब नापा जोखा है, ठीक है। तो ये मैं ऊपर से इसका साढ़े नौ इंच पे मैं नाप लिया है और नाप के इसकी गोलाई को मैं आर्मोल से मिला लूँगी। आर्मोल से गोलाई को मिलाने के बाद जितना मेरा सेंटर बन रहा है, सेंटर में जितना है तो उतना मैं नीचे भी ले ले रही हूँ। तो तीन पॉइंट कुछ बन रहा है तो फिर मैंने उतना ले लिया है। और लेने के बाद ये डेढ़ इंच का नीचे से मैं नाप लूँगी, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से हम अपना पर करेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों देखिए, इसको मैं क्या करूँगी ना, डार्क कर लूँगी। अब मैं जो ब्लाउज का है, लहंगे के ब्लाउज, उसमें मैं नहीं अलग से नापूंगी, इसी को डार्क कर दूँगी। डार्क करने से ये होगा कि इसी को इसके ऊपर रख के और इसको इसका आ, मतलब डॉट इसकी इसके इससे मिल जाएगी और अच्छे से इस पर भी छाप आ जाएगी। फिर मैं उसको डार्क करके और उसको भी कटिंग अच्छे से कर लूँगी। तो ये देखिए दोस्तों, मेरा ये लहंगे का ब्लाउज हैगा, जो मैंने लहंगे का ब्लाउज पहले से कट करके रख रखा था, ठीक है दोस्तों। लहंगे के ब्लाउज को कटिंग वो करने में, स्टिचिंग करने में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाइए, आपका ब्लाउज बहुत अच्छे से बनेगा। ये प्रिंसेस कट हैगा, ठीक है दोस्तों। इसमें कप नहीं लगा रही, बिना कप के ही पर है ये प्रिंसेस कट ही ब्लाउज, ठीक है दोस्तों। <clears throat> तो ये जो मेरा सेंटर है, मैंने सेंटर से सेंटर को मिला लिया हैगा। जो मेरा लहंगा के ब्लाउज है और जो अस्तर है, दोनों को मैं सेंटर पे मिला लेती हूँ। और सेंटर पे मिलाने के बाद मैं इसकी जो ड्रॉ ड्रॉ मैंने किया था नीचे अस्तर वाले कपड़े पे, अब ऐसे हाथ को थपथपा दूंगी ताकि इसका ड्रॉ जो है वो इसके ऊपर आ जाए, ठीक है दोस्तों। अब मैं इसको निकाल दूंगी और निकालने बाद इसका देखना है दोस्तों कितने ईजिली तरीके से ये काम हो गया। अब इसको डार्क दे दिया, तो मैंने इसको नापा जोखा कुछ नहीं है इस पर, सिर्फ उसी पे मैंने नापा है और बाकी मैंने इसको इसको ऊपर दे के और इसको ड्रॉ मिला दिया है। अब देखिए दोस्तों, फिर से मैं इसको इसका सेंटर मिला के और इसकी कटिंग कर दूँगी इस तरीके से, दोनों पल्लों को पकड़ के, मतलब दोनों फ्रंट के आगे के पल्लों को पकड़ के, और फिर मैं इसको सेंटर मिला लूँगी। इस तरीके से हमारा प्रिंसेस कट कटिंग हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो मैंने कट किया था और कट करके जो कपड़ा था डेढ़ इंच वाला, वो मैंने निकाल दिया। और निकालने के बाद फिर मैं इसकी स्टिचिंग कर रही हूँ। बराबर तरीके से पकड़ेंगे अगर दोस्तों तो आपका कुछ भी नहीं होगा, थोड़ा बहुत तो उन्नीस बीस हो सकता है पर मिनिमम बराबर ही होता है, ठीक है दोस्तों। और थोड़ा बहुत अगर उन्नीस बीस हुआ तो उससे डरने वाली कोई बात नहीं है, हम अपना एक्स्ट्रा मार्जिन नीचे रख रखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा कभी सेंटर मिल भी सकता है, कभी सेंटर में उन्नीस बीस हो सकता है, ऐसी कोई डरने वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अब ऐसे जैसे मैंने ये वाला पल्ला जोड़ा था वैसे मैंने ये वाला पल्ला भी जोड़ जोड़ लूँगी, इसको भी सेंटर मिला के, और ये पल्ला भी मैं जोड़ लूँगी।
I hope दोस्तों आज आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा होगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। जो भी आपको पूछना होगा वो ज़रूर पूछिए, आप जो भी पूछेंगे मैं उसका सवाल का जवाब ज़रूर आप लोग को दूंगी। तो इस तरीके से हम इसको मिला लेंगे, ठीक है। अब इस तरीके से ये मेरा सेंटर मिल चुका है इसका दोनों का। अब जो लहंगे का कट कर रखा था मैंने उसको भी मैंने कट कर लिया था। अब कट करने के बाद उन दोनों को भी मैं मिला दूंगी, दोनों को, दोनों के आगे को फ्रंट पार्ट को दोनों को मैं मिला दूंगी। इस तरीके के हाथ की हेल्प से हल्का हल्का लूजिंग देके, टाइट नहीं देना है, हल्का हल्का लूजिंग देके ही इसको स्टिचिंग कर देना है, ठीक है। तो जैसे ये फिर एक पार्ट मिला वैसे मैं वो वाला पार्ट भी स्टिच कर दूंगी। दोस्तों ध्यान रखिएगा, खींचिएगा मत, एकदम हल्के हाथ से इसको स्टिच करिएगा। जितना हल्के हाथ से स्टिच करेंगे उतनी स्टिचिंग बहुत अच्छी होगी, परफेक्ट स्टिचिंग होगी, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने हल्के हाथों से प्रेस कर करके और इसकी स्टिचिंग पूरी कंप्लीट कर ली है फ्रंट पार्ट की। तो देखिए दोस्तों ये हमारा मिल चुका हैगा। अब जो गला है अब उस गले को मैं कंप्लीट करूँगी। मैंने गला पहले से नहीं बना रखा था, अब मैं गले को कंप्लीट करूँगी। तो ये देखिए दोस्तों सीधा पोर्शन और सीधा पोर्शन को मैं आप लोग को ये दिखाना चाह रही हूँ कि दोनों को मैं मैंने मिला दिया हैगा, ठीक है। तो ये पलट के उल्टे साइड चल जाएगा और जो हमारा फ्रंट पार्ट है वो आगे की साइड आ जाएगा। तो ये मैं पिनअप कर दी हूँ। मुझे जितना भी मेरा गला लेना है उसके अकॉर्डिंग मैंने गला काट लिया हैगा, ठीक है। और जितना थोड़ा मेरा एक्स्ट्रा हो रहा है उसके अकॉर्डिंग मैं गले को निकालूंगी ताकि मेरा गला बड़ा नहीं हो। अब देखिए दोस्तों ये जो मेरा नेक बना हुआ है इसी के ऊपर मैंने पिन अप से पिन कर दिया है, तीन चार पिन अप से, ताकि ये अपना कपड़ा खिसके वगैरह नहीं, एक जगह ही जमाव बना रखे। अब इस तरीके के हाथ की हेल्प से धीरे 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 हल्का हल्का कपड़ा छोड़ के और स्टिचिंग बराबर भाग में कर देना हैगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से मेरा गले की सिलाई कंप्लीट हुई। अब जो मेरा पिन है उस पिन को मैं निकाल दूंगी।
तो जो मेरा एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको मैं कट करके निकाल दूंगी। कभी भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, अस्तर के कपड़े से थोड़ा सा कपड़ा, जो लहंगे का कपड़ा है वो थोड़ा एक्स्ट्रा ही लेना चाहिए चारों तरफ से, ताकि छोटा बड़ा हो तो बाद में हम कट करके बाहर एक एक्स्ट्रा कपड़ा निकाल दें। तो मैंने कट मार दिया। अब देखिए फ्रंट साइड मेरा कितना परफेक्ट निकल के आया हुआ है, ये देखिए दोस्तों। तो इस तरीके से मेरा फ्रंट पार्ट बहुत ही ईजिली से, बहुत सुंदर तरीके से फ्रंट पार्ट आप भी आ गया और प्रिंसेस कट भी बहुत अच्छे तरीके से बन चुका है। अब ये दोस्तों ये मेरा नेक है जो, उसको मैं इस तरीके से स्टिच कर रही हूँ, ठीक है। तो पहले वाला बैक पार्ट है वो मैं पहले ही वीडियो में अपनी डाल चुकी हूँ, तो आप लोग ज़रूर जाके आप मेरा वीडियो देखिएगा। और ये फ्रंट पार्ट है लहंगे का, तो दोनों भागों को मैंने ज्वाइंट कर दिया, फ्रंट और बैक पार्ट को। अब उसके बाद मैं इसको स्टिच कर रही हूँ। I hope दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा हो। अगर अच्छा लगे तो दोस्तों प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, शेयर करना भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों आप लोग की सपोर्ट की मुझे ज़रूरत है कि फ्रेंड्स, इतनी तो उम्मीद है मुझे कि आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा होगा। दोस्तों पहले के भी मेरे वीडियो आप लोग जाके देखिए, मैंने वीडियो बहुत अच्छे अच्छे डाल रखे हैं स्टिचिंग के, स्टिचिंग के बारे में वीडियो बहुत अच्छे डाल रखे हैं और ड्राफ्टिंग वगैरह के सब चीज़ की डाल रखी हैं। अगर दोस्तों हाँ ड्राफ्टिंग की वीडियो अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं हर चीज़ की ड्राफ्टिंग की वीडियो डालूंगी। मैंने कुछ ही ड्राफ्टिंग की वीडियो डाल रखी है, पर अगर आप लोग कहेंगे तो मैं ड्राफ्टिंग की पूरी वीडियो सब चीज़ की डालूंगी। आप लोग जिसकी ड्राफ्टिंग की वीडियो मांगेंगे मैं ड्राफ्टिंग की वीडियो डालूंगी एंड थ्योरी वगैरह सबकी। तो जिसको अगर ड्राफ्टिंग और थ्योरी की ज़रूरत हो तो ज़रूर मुझसे मैसेज करें, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरीके से मैंने ये नीचे का पार्ट को भी स्टिच कर दिया है। इस तरीके से मेरा नीचे का पार्ट भी कंप्लीट हो जाएगा। और जो एक्स्ट्रा मार्जिन है हाथ की प्रेस से एकदम बराबर कपड़ा कर लेना है और जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उस एक्स्ट्रा मार्जिन को कट करके निकाल देना हैगा। तो दोस्तों आपको किसी भी चीज़ का वीडियो चाहिए आप लोग मुझसे ज़रूर कम कमेंट करिए।
ठीक है दोस्तों, तो बराबर मात्रा में ये भी हमें सिल लेना और सिल के जो हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको हमें कट करके निकाल देना है और फिर हमें ज्वाइंटिंग कर लेना है। तो I hope दोस्तों आप लोग को वीडियो बहुत अच्छा पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब कर ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और जा हाँ दोस्तों, अगर आपको किसी भी वीडियो किसी भी चीज़ के बारे में drafting कटिंग थ्योरी के बारे में तो मुझसे ज़रूर पूछिएगा। बाय।